प्रीवियस वीडियो में हमने सत्रह बहाने डिस्कस करे जो लोग बनाते हैं वर्कआउट ना करने के या जिम ना जाने के। लेकिन कुछ ऐसे रीजंस होते हैं जिनको मैं बहाने नहीं कहूँगा, एक्सक्यूज नहीं कहूँगा, ये जेन्युइन रीजंस हैं। और अगर इन रीजंस के सॉल्यूशंस आपको मिल जाएँ तो फिर आपको अपने एक्सरसाइज शेड्यूल में रेगुलरिटी लाने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। सबसे पहला इशू, टू टायर्ड। मैं बहुत थका हुआ हूँ या मैं बहुत थक जाता हूँ जब तक मैं जिम पहुँचता हूँ। देखिए, ये प्रॉब्लम आज के डेट में बहुत कॉमन है, स्पेशली अगर आप मेट्रोज वगैरह की बात करते हैं। बहुत सारे ऐसे इंडिविजुअल्स हैं जो कॉर्पोरेट्स में इन्वॉल्व हैं, जिनके अपने बिजनेसेस हैं, जो पूरा पूरा दिन जो है 10-10, 12-12 घंटे उससे भी ज्यादा अपने काम में स्पेंड करते हैं। मैक्सिमम लोगों की जो जॉब होती है वो सिटिंग जॉब्स होती है और जब तक उनका डे एंड होने लगता है, उनका वर्क डे एंड होने लगता है, वो फिजिकली नहीं मेंटली बहुत एग्जॉस्ट हो जाते हैं। अब इसके दो सिंपल सॉल्यूशंस हैं। अगर आप मॉर्निंग पर्सन हैं तो आप कोशिश करिए कि अर्ली मॉर्निंग अपने ऑफिस जाने से पहले, अपने काम पे जाने से पहले आप वर्कआउट अपना खत्म कर लीजिए, ताकि आप अपना वर्कआउट मिस ना करें और आपको एक अच्छा स्टार्ट भी मिले। अगर आप मॉर्निंग पर्सन नहीं है, यानी आप इवनिंग पर्सन है, आप इवनिंग में वर्कआउट करना पसंद करते हैं, तो फिर कोशिश करिए कि अपने ऑफिस से डायरेक्टली जो है आप अपने जिम में आइए, क्योंकि एक बार अगर आप घर चले जाते हैं ना, फिर वो लेथार्जी बहुत ज्यादा हो जाती है। मेरे जिम में बहुत सारे ऐसे इंडिविजुअल्स हैं जो आते हैं डायरेक्टली ऑफिस से, वॉशरूम में जाते हैं, चेंज करते हैं और यहीं पे वर्कआउट करके फिर सीधा घर चले जाते हैं, जिससे उनका वर्कआउट मिस नहीं होता। और एक और सिंपल तरीका होता है एक बेसिक स्टिमुलेंट, कोई अच्छा माइल्ड प्री वर्कआउट या एक ब्लैक कॉफी वगैरह आप ले लें तो आपके अंदर एक मेंटल एनर्जी आ जाती है, अलर्टनेस आ जाती है, जिससे आप वो वर्कआउट परफॉर्म कर पाते हैं। जो सेकंड इशू है वो है सोरनेस। कई लोग कहते हैं कि सर मुझे बहुत सोरनेस हो रही है। देखिए, सोरनेस जो है वो एक्सरसाइज का एक पार्ट है। जैसे मैंने आपको बताया था कि वर्ल्ड में कोई ऐसी चीज नहीं है जो आप अचीव करना चाहते हैं और उसमें पेन नहीं होगा। तो अगर आप एक अच्छी फिजिक बिल्ड करना चाहते हैं, अच्छी हेल्थ रखना चाहते हैं, तो एक्सरसाइज में सोरनेस जो है वो आती ही आती है। मसल सोरनेस के ऊपर मैंने एक वीडियो भी बनाया जिसमें मैंने आपको समझाया था कि मसल सोरनेस क्यों आती है और उसको रिड्यूस करने के सिंपल तरीके क्या होते हैं। लेकिन believe me, until and unless कि आपको बहुत एक्सट्रीम मसल सोरनेस हो रही है जो किसी रीजन से ही होती है, माइनर सोरनेस में वर्कआउट करने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होती, कोई हिंड्रेंस नहीं आती। जो थर्ड इशू आता है, ये बहुत सारे क्लाइंट्स फेस करते हैं, और वो ये है कि उनको लगता है कि जब वो जिम जाते हैं ना तो लोग उनका मजाक उड़ाते हैं। इनफैक्ट बहुत सारी फीमेल्स या मेल्स जो हैं, जो ओबीस हैं, उनके साथ ये प्रॉब्लम्स होती हैं। कई लोग जो उनको देख के हंस रहे होते हैं। ऑफकोर्स ऐसे इडियट्स होते हैं, हर जगह होते हैं, इनका आप कुछ नहीं कर सकते। लेकिन मैं आपको एक बात बताता हूं कि यही लोग जो आप पे आज हंस रहे हैं ना, यही आपसे कल मोटिवेट होंगे और आपको इंस्पिरेशन लेंगे। आपने देखा है ना कि जब लाइफ में कोई अनसक्सेसफुल होता है ना, लेट्स से कोई बच्चा है जो एक पढ़ाई में अच्छा नहीं है, तो, तो उससे कोई बात नहीं करना चाहता, उसके टीचर्स उससे बात नहीं करते, उसके रिश्तेदार उससे ज्यादा बात नहीं करते। इनफैक्ट काफी केस में तो पेरेंट्स भी जो है ना वो भी उसको नेग्लेक्ट करते हैं। लेकिन जब वो लाइफ में अपने हार्ड वर्क से कुछ भी अचीव कर लेता है तो दुनिया एकदम चेंज हो जाती है। वही लोग जो उसको लात मार रहे थे, उसको धुतकार रहे थे, आज वो उसके पास जाने लगते हैं, उससे पूछने लगते हैं कि आपने कैसे करा, मेरे बेटे को भी बताओ। ये बहुतों के साथ हुआ है। सेम चीज आती है फिटनेस में। मेरे पास जितने भी इंडिविजुअल्स आते हैं उनको मैं यही कहता हूं कि जिस तरह एक घोड़ा होता है ना, जब वो आंखों के आगे उसके लगा देते हैं, वो कवर लगा देते हैं जिससे वो बिल्कुल सामने देख रहा होता है, उसका फोकस सामने होता है। ऐसा लेजर शार्प फोकस होना चाहिए आपके वर्कआउट में। आपका 100% फोकस होना चाहिए, आप, आपका जिम या जहां पे भी आप वर्कआउट कर रहे हो और आपका कोच। वर्कआउट करो, do not worry about anybody, बोलने दो किसको जो बोलना है। रिजल्ट्स आएंगे, लोग अपने आप चुप हो जाएंगे। दुनिया को चुप कराने का सिर्फ एक तरीका होता है, show them the results. Results दिखाओ, और कोई तरीका नहीं है। और एक हार्ड रियलिटी बताऊं, यही है दुनिया की सच्चाई। लोग मजाक उड़ाएंगे, उनको गलत प्रूव करने का तरीका जैसे मैंने बताया, सिर्फ रिजल्ट्स दिखाओ उनको। जो फोर्थ जेन्युइन रीजन है जिसकी वजह से लोग रेगुलर नहीं हो पाते वर्कआउट्स में या जिम में, वो है कि उनकी कुछ फैमिली रिस्पॉन्सिबिलिटीज होती हैं। देखिए, बहुत स्ट्रॉन्ग रीजन है, बिकॉज अगर आपकी फैमिली में आप ऐसे इंडिविजुअल हैं जो ब्रेड अर्नर हैं, यानी आप पूरी फैमिली में आप मेन कमाने वाले हैं, आपके ऊपर आपकी पेरेंट्स की, आपके बच्चों की, सबकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, या फिर फैमिली में कोई बीमार पड़ा हुआ है जिसकी वजह से फैमिली में फाइनेंशियल बर्डन आ रहा है, मेंटल स्ट्रेस आ रहा है और, और भी बहुत सारी चीजें होती, तो आपके लिए वर्कआउट पे फोकस करना बहुत मुश्किल हो जाता है। देखिए, जब इनिशियली ऐसी प्रॉब्लम्स आती हैं तो डेफिनेटली मैं ये बोलूंगा कि उस समय तो आप वर्कआउट पे फोकस कर भी नहीं पाएंगे, लेकिन बिलीव मी, एक समय के बाद आप जो है उस शेड्यूल में आ जाते हैं और आपके पास अपने आप समय निकलने लगता है। आपको पता लग जाता है कि किस तरह से इस प्रॉब्लम को मुझे लाइफ में अब मैनेज करना है। हो सकता है प्रॉब्लम इतनी जल्दी खत्म ना हो, सालों तक चले, लेकिन आप उसको मैनेज करना सीख जाते हैं। और उस समय कोशिश करिए अपने शेड्यूल में वापस आने की। जो मेरा ऑनलाइन प्रोग्राम है ना GENESIS, उसमें बहुत सारे ऐसे क्लाइंट्स आते हैं जो मेरे से यही डिस्कस करते हैं कि मेरे साथ ये मेजर प्रॉब्लम हुआ, मेरे फादर के साथ ये प्रॉब्लम हो गई, मेरी मदर के साथ हो गई, फैमिली में हो गई, बिजनेस में हो गई, लेकिन अब आफ्टर हैंडलिंग या डूइंग सो मच, इतना गुजरने के बाद अब मैं फिर रेडी हूं। तो ये जो सिचुएशन है, अब मैं रेडी हूं, इस सिचुएशन में वापस आने की कोशिश करिए। ऑल्सो मैं एक और चीज बताना चाहूंगा, जब भी आप एक्सरसाइज करते हैं ना तो आपकी बॉडी बहुत सारे फील गुड हार्मोन जैसे एंडोर्फिन्स को रिलीज करती है, इसलिए एक्सरसाइज के बाद ना आपको बहुत हैप्पी फील होगा, बहुत स्ट्रेस फ्री फील करेंगे। आपके स्ट्रेस को रिड्यूस करने का और हेल्दी रहने का सबसे पावरफुल तरीका है एक्सरसाइज। अब हम आते हैं फिफ्थ रीजन पे, वो है फीलिंग सिक। कई लोगों की तबीयत जो है वो थोड़ी खराब होती है। इसके ऊपर मैंने वीडियो बनाया और आपको समझाया है कि अगर तो आप सच में बीमार हैं, आपकी तबीयत खराब है, तो बिल्कुल वर्कआउट मत करिए। आपकी बॉडी को उस समय रिकवरी चाहिए। अगर आप उस समय एक्सरसाइज करेंगे ज्यादा जोश में आके, तो वो आपकी रिकवरी को हैम्पर करेगा और आपकी तबीयत को और खराब करेगा। अगर आपको माइनर इलनेस है, लग रहा है कि आज मुझे हल्का सा बॉडी पेन हो रहा है, कोल्ड हो रहा है, उस दिन अगर आप चाहें तो वर्कआउट स्किप कर सकते हैं। नहीं तो आप एक जनरल लाइट वर्कआउट में भी, you know, कोई वॉक वगैरह कर ली, हल्की सी साइकिलिंग कर ली, स्ट्रेचिंग वगैरह कर ली, वो आप कर सकते हैं, वो आपको हेल्प करेगा। लेकिन आपकी इम्यूनिटी को बिल्ड करने का भी सबसे पावरफुल तरीकों में से एक है regular exercise. So make sure अगर माइनर इलनेसेस होती हैं उन कुछ दिनों को छोड़कर आप अपने वर्कआउट को जितना हो सके रेगुलर रखें। अब हम आते हैं सिक्स रीजन पे। देखिए, जैसे अभी हमने डिस्कस करा कि लाइफ में मल्टीपल तरह के स्ट्रेसेस आ सकते हैं, वो चाहे आपका इमोशनल स्ट्रेस हो, कोई फैमिली स्ट्रेस हो, फाइनेंशियल स्ट्रेस हो, मल्टीपल तरह के स्ट्रेसेस आपके ऊपर आ सकते हैं। इसलिए स्ट्रेस को मैनेज करना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। यह बोलना बिल्कुल गलत होगा अगर कोई आपसे यह बोलेगा नहीं नहीं कुछ नहीं होता, ऐसा नहीं है। बिलीव मी, मेरे पास इतने तरह के इंडिविजुअल्स आते हैं वर्ल्ड ओवर से, और उनकी जब मैं बातें सुनता हूं ना तो मुझे ऐसा लगता है कि मेरी प्रॉब्लम्स तो लाइफ में कुछ है ही नहीं। वो इतने एक्सट्रीम स्ट्रेस से गुजर रहे हैं तो भी वो गिव अप नहीं करते। तो जो भी आपका स्ट्रेस है, जैसे मैंने बताया इनिशियल डेज में वो स्ट्रेस में प्रॉब्लम रहेगी, लाइफ में कोई भी डिफिकल्टी आती है, लेकिन कुछ समय के बाद आप उससे अपनी लाइफ को बैलेंस करना सीख जाएंगे, मैनेज करना सीख जाएंगे। रीजन नंबर सेवन, और ये भी बहुत जेन्युइन रीजन है, कई लोग बहुत ज्यादा ट्रैवल करते हैं। वो ट्रैवल जनरली उनके काम की वजह से होता है, और ऐसे मेरे पास बहुत सारे क्लाइंट्स हैं जो बहुत ज्यादा ट्रैवल करते हैं। इनके लिए एक बहुत सिंपल मैं एडवाइस देना चाहूंगा। देखिए, पहली चीज तो यह है कि जब आप ट्रैवल नहीं कर रहे तब तो कोशिश करिए कि मैं अपने वर्कआउट्स मिस नहीं करूंगा। और सेकंड ये कि मैक्सिमम केसेस में आज की डेट में आप जहां भी ट्रैवल कर रहे हैं वहां पर आपके पास कोई ना कोई जिम फैसिलिटी या जनरल फिटनेस फैसिलिटी होती है। अगर आप किसी होटल वगैरह में रह रहे हैं तो वहां पे जिम्स होते हैं। अगर आप होटल में नहीं रह रहे, कहीं और रह रहे हैं, तो बेसिक जो वर्कआउट्स हैं, चाहे बॉडी वेट वर्कआउट्स हो या आपके पास कोई बेसिक रेजिस्टेंस बैंड्स वगैरह हो, वो सारे आप कहीं पर भी परफॉर्म कर सकते हैं। लेकिन इसके लिए एक रेगुलरिटी का माइंडसेट चाहिए। अपनी ट्रैवलिंग को एक्सक्यूज मत बनाइए, क्योंकि हो सकता है ट्रैवलिंग तो आपकी कम ना हो, वो इंक्रीज हो, लेकिन आपकी हेल्थ और खराब होने लग जाए। मेरे ऐसे बहुत सारे क्लाइंट्स हैं जो वर्ल्ड ओवर ट्रैवल कर रहे होते हैं, लेकिन वो मेक श्योर करते हैं कि वो वर्कआउट्स करें। इनफैक्ट वो मेरे GENESIS कोचेस से टच में रहते हैं और उनसे फोन पे बात करते रहते हैं कि हम अपने वर्कआउट्स को कैसे परफॉर्म करें, अपनी डाइट को अब कैसे मैनेज करें, अब मेरे पास ये अवेलेबल है, मेरे पास ये अवेलेबल नहीं है, क्योंकि वो नहीं चाहते कि उनका जो ट्रैवल शेड्यूल है वो उनकी हेल्थ को या रेगुलर फिटनेस को हैम्पर करे। और जो लास्ट रीजन है वो भी बहुत कॉमन है आज की डेट, और वो ये है कि काफी सारे लोग हैं जो घर बहुत देर से आते हैं, उनका जो ऑफिस है या बिजनेस है वो बहुत लेट चलता है। देखिए, इसके लिए बहुत सिंपल तरीका है। जैसे मैंने बताया कि अगर आप थोड़ा सा भी इवनिंग में लेट आ रहे हैं तो या तो आप डायरेक्ट जिम आके वर्कआउट करिए। अगर आप रात को बहुत लेट आते हैं और जिम्स बंद हो जाते हैं या आपके पास सच में टाइम नहीं है, बहुत थक जाते हैं, तो उसका तरीका है या तो आप सुबह वर्कआउट करिए या फिर आपके वर्क के बीच में कोई ऐसा टाइम आप निकालें जहां आसपास आपके ऑफिस में या कहीं पर आप आधा पौना घंटा अपने जिम को दे सकें, वर्कआउट को दे सकें। देखिए, अगर आप ऐसी लाइफ जी रहे हैं जहां आप सुबह छह बजे से लेकर रात को बारह बजे तक काम कर रहे हैं, तो उसका जो नेगेटिव कॉन्सिक्वेंसेस है ना वो आपको बहुत जल्दी दिखने लगेंगे। और बिलीव मी, आप कितने भी बिजी हो, आप हफ्ते में तीन से चार दिन भी अगर 30 टू 45 मिनट्स अ डे भी अगर निकाल लें अपने वर्कआउट के लिए, इररिस्पेक्टिव ऑफ टाइम। मैं हमेशा ये कहता हूं, टाइम की टेंशन मत लीजिए कितने बजे करना है, बस ये याद रखिए आपको एक्सरसाइज करनी है। अगर आप सुबह नहीं कर पाते दोपहर को करिए, दोपहर को नहीं कर पाते शाम को करिए। टाइम को फिक्स मत करिए कि अगर मेरा इस समय नहीं हो पाया तो अब मैं करूंगा ही नहीं। ऐसे लोगों के केसेस में जहां पर उनका काम बहुत ज्यादा स्ट्रेसफुल है, बहुत लॉन्ग वर्किंग आवर्स है, उनके केस में उनको अपने एक्सरसाइज आवर्स जो है वो फ्लेक्सिबल रखने चाहिए। तो आई होप ये जो रीजंस थे जिनकी वजह से आप वर्कआउट मिस कर रहे हैं, इनके सॉल्यूशंस आपको मिले होंगे। और ऐसे बहुत सारे अमेजिंग वीडियोस के लिए देखते रहिए वी आर स्टूपिड।